Hello everyone, welcome to Agriculture Adda247. I am Pratibha Sharma और डेली आप छह बजे मेरे साथ करते हो उड़ान क्लासेस। तो सबसे पहले let us appreciate हमारे रेगुलर स्टूडेंट और जो रेगुलर अपनी असाइनमेंट जो है हमारे एग्रीकल्चर By Pratibha Ma'am वाले हमारी जो फैमिली है, हमारा जो ग्रुप है उसमें पोस्ट करते हैं, that is Aritra. So well done Aritra. And the second one Sahil. Finally भाई साहिल ने भी शुरुआत कर दी है। साहिल बोलते थे मैं भी डालूँगा मैं भी डालूँगा, तो अभी अभी अपडेट हुई है। Thanks for this fruitful session, thank you, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है जब आप मेहनत करते हो इस तरीके से, ठीक है। तो ये असाइनमेंट है जो आपके उड़ान कल की Class थी उसके क्वेश्चंस यहाँ पर वन लाइनर यहाँ और यहाँ दिए गए हैं। इसके साथ ही हमारे साथ लाइन में बनती हुई प्रियंका, प्रियंका चौधरी हमारी रेगुलर स्टूडेंट, उन्होंने भी असाइनमेंट पोस्ट की है। वेरी नाइस प्रियंका। और साथ ही साथ यहाँ पर लीग में एक और ब्राइट स्टूडेंट दिव्या, तो दिव्या ने भी यहाँ पर बहुत ही प्यारी सी आ, एक वी कैन से विंग्स की डायग्राम बनाई है, जो मैंने आपको कल विंग का स्ट्रक्चर बताया था। कॉस्टल मार्जिन होता है, एपिकल मार्जिन है ना, एनल मार्जिन, ह्यूमरल एंगल, तो वो सब यहाँ पर जो है बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है। So very nice. Okay, so good evening, good evening, good evening. यहाँ पे मैंने एक मैसेज देखा कि भाई जो दोस्त लोग हैं वो तो अपने बाबू सोना के साथ होते नहीं आएँगे। दोस्तों को समझाओ, बाबू सोना छोड़ के चली जाएगी जब शादी की बात आएगी, क्योंकि जब शादी की बात आती है, घर वालों से मिलाने की बात आती है, तो थोड़े बोलते हैं ना कि प्यार से पेट नहीं भरता, पैसे चाहिए होते हैं, पैसे के लिए नौकरी चाहिए होती है, नौकरी के लिए पढ़ना पड़ता है, ठीक है। तो ठीक है, हम्म, साहिल का नाम आ ही गया। आ, होता नहीं है, अरे बहुत इजी है यार, जैसे फेसबुक पे होता है वैसे तो करते हैं, है ना, वो रेड सा बटन दबाना होता है। Okay good Ananya, good evening, good evening, good morning लिख दिया बेटा आपने। मेरे साथ भी होता है ऐसा, मुझे गुड इवनिंग बोलने की आदत थी ना, तो मेरा मॉर्निंग का ग्यारह बजे का सेशन होता था, मैं बोलती थी hello everyone good evening. So okay, good evening, let's start the session. Session को शुरू करने से पहले भाई entomology का ये रिवीजन है, मंडे से आपका सीड साइंस जो है शुरू होने वाला है। मार्कर मार्कर दे दीजिए। ठीक है, सीड साइंस शुरू होने वाला है, तो आज आपकी फाइनल रिवीजन Class है फिलहाल की। और उसके बाद जो मुझे एक आइडिया दिया गया था यहाँ पे स्टूडेंट के थ्रू ही मेरे पास आइडिया आया था कि आपके फर्स्ट थ्री डेज यानी Monday, Tuesday, Wednesday plant breeding and genetics होगा, एंड then बाकी के दो दिन आपका entomology होगा। सैटरडे को हम दोनों सब्जेक्ट्स का मिलके जो है क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है।
सो, आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन ऑन करके, ताकि ये अच्छी अच्छी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। साथ ही साथ इस वक्त है 80% ऑफ ऑन एवरी कोर्स। तो हमारे किसी भी बैच में एनरोल कर कर अगर आप हमसे पूरा सिलेबस अच्छे से पढ़ना चाहते हो और अच्छे अच्छे नोट्स चाहिए, टेस्ट सीरीज चाहिए साथ में फ्री में, तो आप किसी भी कोर्स में एनरोल कर सकते हो। भाई मुझे बता दो आप कौन से कोर्स में एनरोल करोगे, तो लास्ट में मैं आपको बता दूँगी कैसे आप हमारे साथ जुड़ सकते हो हमारी पेड क्लासेस में भी। ओके, सो <clears throat> adda247 की मोबाइल एप्लीकेशन आपको पता है भाई, कॉइन्स मिलेंगे इसको इंस्टॉल करने से, ठीक है। जैसे इंस्टॉल करोगे कॉइन्स मिलेंगे, एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा आपको, मतलब 81% हो जाएगा फिर 1% कॉइन्स का डिस्काउंट। अब शुरू करें भाई, आज का हमारा बहुत खतरनाक वाला टारगेट है, हम 50 प्लस क्वेश्चंस जो हैं सॉल्व करने वाले हैं। अब जिसने ये वीकडेज की Class लगाई है वो मक्खन की तरह इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाला है, और जो वीकडेज पे नहीं आया हो सकता है कि थोड़ा सा प्रॉब्लम रहे, है ना। ओके, गुड इवनिंग मंशू, और मैंने आपका मैसेज देखा कि आप काफ़ी दिनों बाद आए, लेकिन आप रिकॉर्डिंग देखते थे। uh, आपके कमेंट्स मुझे कुछ कुछ याद भी हैं, लेकिन कमेंट किया करो, ठीक है, ताकि मुझे याद हो आप, लेकिन कमेंट किया करो ताकि मुझे अच्छा लगता रहे, है ना। जैसे आपको अच्छा लगता है अच्छे अच्छे क्वेश्चंस देख के, मुझे अच्छा लगता है आपका अच्छा अच्छा रिस्पॉन्स देख के। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, 50 प्लस क्वेश्चन करने हैं, सो लेट्स स्टार्ट, है ना। In which of the following segments are fused together? सबने गलत किया था, आंसर अभी सही होना चाहिए सबका। Options are head, thorax, abdomen, all of these. 10 बच्चों ने सेशन को लाइक नहीं किया है भाई। सेशन अगर पसंद आते हैं मेरे सेशन को लाइक कर दो भाई, भूल गए हो तो कोई बात नहीं, सेशन को लाइक कर दो। Good evening LK, good evening. तो यहाँ पर head is the right answer. अभी भी मेरे पास एक दो आंसर गलत दिख रहे हैं, ऑल और ये डी। uh, बिल्कुल जो फ्यूज्ड वाले सेगमेंट्स होते हैं वो सिर्फ हेड में होते हैं, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ए। बाकी थॉरेक्स और एब्डोमेन में डिस्टिंक्ट सेगमेंट्स होते हैं, आपको साफ साफ दिखाई देता है, है ना। ये हेड में फ्यूज्ड रहते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको 1 2 3 यहाँ पे ऐसे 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 डिस्टिंक्ट होते हैं, सिर्फ हेड में फ्यूज्ड होते हैं, ठीक है। तो A would be the right answer, not D, ठीक है। तो वीकडेज पे Class लगाई होती तो ये गलती नहीं होती, क्योंकि ये रिवीजन Class है। अगला सवाल, which of the following has main function of locomotion, चलना फिरना। Options are A head, B trachea, C thorax या डी एब्डोमेन। तो यहाँ पर लोकोमोशन का मेन फंक्शन कौन करता है, जल्दी से बता दो। हम्म, अब पता चल जाएगा भाई कौन रिकॉर्डिंग में देखता है, पढ़ के आता है। जिसका गलत है माइनस वन दे दो, है ना। आ, जिसका गलत होगा आंसर, है ना, उसको माइनस वन दे दो, और लास्ट में अपना स्कोर कमेंट में लिखना कि 50 में से कितने मार्क्स आए आपके, माइनस करके।
बिल्कुल the right answer is thorax. Thorax में ही आपकी लेग्स प्रेजेंट होती हैं। इंसेक्ट की लेग्स जो है वो थॉरेक्स के तीनों सेगमेंट्स पे प्रेजेंट होती हैं, विंग्स भी वहीं पे होते हैं, तो लोकोमोशन थॉरेक्स करता है। नेक्स्ट, बाकी ऑप्शंस मैंने वीकडेज पे किए हुए हैं, ठीक है, वहां पे आप देख सकते हो प्लेलिस्ट में। Next question is abdomen has main function of. Options are A respiration, B reproduction, C locomotion, D both A and B. Good evening okay Ish, good evening. जल्दी से बताओ भाई एब्डोमेन का मेन फंक्शन क्या होता है? हाँ जी, माइनस वन मैं देती रहूंगी भाई, बता दो एब्डोमेन का फंक्शन। यहाँ पर रितेश का आंसर आ चुका है भाई। गुड इवनिंग लेखा, अरित्रा का आंसर आ गया है। हम्म, अनरोत मेरे नलायक टाइम से आए कर। <laughs> लेखा को बोल रहे हैं। बिल्कुल भाई, D is the right answer सबका। बबलू अपने आप को माइनस वन दे लो बबलू। अच्छा इंस्पेक्टर साहब, हेलो जी, सलामी, सल्यूट। <laughs> चलो, सो एब्डोमेन का, अ, जो मेन फंक्शन होता है वो आपका रेस्पिरेशन और रिप्रोडक्शन दोनों का होता है, तो D is the right answer. Next, how many orders are classified by AD Eames? AD Eames ने कितने ऑर्डर्स को क्लासिफाई किया उसके according? Options are A 29, B 25, C 07 यानी 7 एंड डी इज 16। क्लासिफिकेशन पता है ना, एडी इम्स की क्लासिफिकेशन entomology की सबसे ज्यादा एक्सेप्टेबल वाली क्लासिफिकेशन है, ठीक है, और उनके अकॉर्डिंग, गुड इवनिंग मोहन, उनके अकॉर्डिंग बिल्कुल A is the right answer, 29 orders थे। वेरी गुड, सबका आंसर सही है, well done. Next question, fine branches of trachea are known as, options are A spiracles, B ctenidia, C tracheoles, D pseudotrachea. Yes, सबका ये आंसर है यार, किसी का गलत नहीं है, वेरी गुड। हम्म, हाँ, लीनियस की 7 है, गुड। अब बताओ ट्रैकिया जो कि रेस्पिरेटरी ऑर्गन होता है, है ना, उसकी जो फाइन ब्रांचेस होती हैं उसको क्या कहते हैं? Good evening Shubham, welcome to the session. Session को लाइक कर दें अगर पसंद आ रहा है भाई। अ, इतना बड़ा नाम है, मुझे कृष्णा पढ़ने में आ रहा है तो मैं आपको कृष्णा बुलाऊंगी। गुड इवनिंग कृष्णा। यहाँ पर, अ, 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 Ankesh minus one and the right answer is C tracheoles. Very good. Fine branches को ट्रैकियोल्स बोलते हैं, थिकनिंग्स जो होती हैं उसको टेनिडिया बोलते हैं। तो यहाँ पर फाइन ब्रांचेस, पतली पतली ब्रांचेस आर ट्रैकियोल्स, ठीक है, इस तरीके से ये ट्रैकियोल्स है और थिकनिंग को बोलते हैं आप ctenidia. Next question, metamorphosis is almost absent in, options are A Thysanoptera, B Odonata, C Isoptera या डी थाइसेनुरा। बताओ।
हाँ अंकेश माइनस वन देंगे अपने आपको, है ना? कोई बात नहीं बेटा, यहाँ पे गलती चलेगी, मस्त चलेगी। हाँ बताओ, मेटामॉर्फोसिस यानी फॉर्म में जो चेंज आता है वो किसमें ऑलमोस्ट एब्सेंट होता है? Very nice, very nice. The right answer is option number D, Thysanura, that is silver fish. Silver fish में ना के बराबर चेंजेस आते हैं, सिर्फ साइज में इंक्रीज होता है, तो D is the right answer. Next, ambulatorial legs are present in, किसमें प्रेजेंट होती है? Options are A grasshopper, B ants, C cockroach, D mantis. बताओ, टाइप ऑफ लेग्स से ये क्वेश्चन है आपका। एम्बुलाटोरियल लेग्स, एंबुलेंस की जरूरत कहाँ पर पड़ती है? जहाँ पर इंसान वो खुद से वॉक नहीं कर पाता, ऐसे याद रखना है। तो ambulatorial are the walking legs and they are present in, बिल्कुल the right answer is Madhurima, minus one दे लो, मैंने देख लिया, आपने डिलीट कर दिया लेकिन मैंने देख लिया। The right answer is C, cockroach. Cockroach में होती है एम्बुलाटोरियल लेग्स, ठीक है। Okay, next question, The tendency for biological system to, uh, to resist the changes or to remain in the state of equilibrium is known as, ठीक है, उसे क्या कहते हैं? ऑटो इकोलॉजी कहते हैं या होमोस्टैसिस कहते हैं, सिन इकोलॉजी कहते हैं या ऑल ऑफ these? बताओ। हाँ यस, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट सबका आंसर सही है, कोई बात नहीं, हो जाता है बीच में एक आधा, है ना। चलो चलो बताओ, क्वेश्चन क्या पूछा है कि किसी भी सिस्टम का टेंडेंसी कि वो अपना इक्विलिब्रियम, अपना जो अस्तित्व है उसको मेंटेन करके रखे, उसे कहते हैं option number B, that is homeostasis, है ना। ऑटो इकोलॉजी क्या बताया था, किसी एक इंडिविजुअल का एनवायरमेंट के साथ क्या रिलेशन है, और सीन, सीन इकोलॉजी क्या बताया था कि ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल का एनवायरमेंट के साथ क्या इंटरेक्शन है, है ना। तो अच्छे से हमने वीकडेज पे किया था, रिमेंबर? यस, तो right answer is option number B. Next, which of the following is not an external feeder? Options are A, Apestitia cotella, B, Corcyra cephalonica, uh, C, Rhizopertha dominica या D, Trogoderma granarium. ये तुम सबने गलत किया था, जल्दी से आंसर बता दो। एक्सटर्नल फीडर जो नहीं है, नहीं है यानी वो इंटरनल फीडर है, कौन सा है? हाँ जी, आंसर्स आ चुके हैं भाई हमारे पास। The right answer is option number C. और ऑप्शन नंबर सी क्या है? ऑप्शन नंबर सी है अपना लेसर ग्रेन बोरर, और जिसका नाम ही बोरर है वो तो अंदर बोर करेगा ही, है ना, वो तो अंदर घुसेगा ही। तो ये कौन सा है? इंटरनल फीडर है। इसके अलावा खपरा बीटल, ये ट्रोगोडर्मा खपरा बीटल एक्सटर्नल फीडर होता है। क्या होता है एक्सटर्नल फीडर? जो सिर्फ ग्रेन के बाहर बाहर से फीड करता है, अंदर नहीं घुसता है। तो अंदर कौन घुसता है? अपना लेसर ग्रेन बोरर घुसता है, ठीक है। अगला सवाल, damaging stage of Gujia weevil is, options are A larva only, option number B adult only, option number C both larva and adult, option number D या तो लार्वा करेगा या तो एडल्ट करेगा। बताओ।
ओके, कृष्णा बोल रहे हैं कि मैम कॉकरोच हैज कर्सोरियल लेग्स। बेटा कॉकरोच दो टाइप का होता है, अगर आपने अपनी जिंदगी में देखा होगा ना, तो एक तो लाल लाल वाला कॉकरोच होता है और एक काला काला वाला कॉकरोच होता है। जो काला कॉकरोच होता है ना उसे कहते हैं ओरिएंटल कॉकरोच। उसकी टांगे थोड़ी छोटी होती है कंपेरेटिवली और वो भागता है, लाइक रनिंग लेग्स होती है उसकी। तो oriental cockroach has cursorial legs and जो हमारा लाल वाला कॉकरोच होता है, uh, that has एम्बुलाटोरियल लेग्स। ठीक है, क्लियर हो गया कंफ्यूजन? उड़ान की क्लासेस लगाया करो भाई, ये सारी कंफ्यूजन्स मैंने दूर की हैं आपकी। ठीक है, दो टाइप के कॉकरोच होते हैं, नॉर्मल कॉकरोच में एम्बुलाटोरियल और ओरिएंटल कॉकरोच में कर्सोरियल होती है, काले वाले में। चलो, तो बिल्कुल adult is the right answer, सबका आंसर यहाँ पे मुझे सही दिख रहा है, वेरी गुड, एडल्ट ओनली, है ना। सो, uh, एक आंसर मुझे गलत दिखा प्रियदर्शिनी का। ओके, प्रियदर्शिनी से मुझे याद आया बेटा गलत तो हो गया है, आपने जो क्वेश्चन की लिस्ट मुझे दी है सीड साइंस की, मंडे को सीड साइंस की Class होगी आपकी छह बजे, क्योंकि seed science is very important subject है ना, हर एग्जाम में उसके क्वेश्चंस आते हैं, न्यूक्लियर सीड, ब्रीडर सीड। तो हम सीड साइंस की दो तीन क्लासेस करेंगे, तो मंडे को आपका सीड साइंस का Class है। ओके, तो गुजिया भी विल ना, गुजिया अगर आपने कभी खोए वाली गुजिया खाई होगी, उसको बच्चे नहीं खा सकते, वो हार्ड होती है, दांत चाहिए होते हैं उसके लिए, तो सिर्फ एडल्ट खा सकते हैं, ऐसे याद रखना। तो एडल्ट ओनली, सी नहीं होगा। Next question, antenna as a sound producing organ is used by, कौन यूज करता है? ऑप्शंस है A butterfly, B ants, C mole cricket, D mantis. आपको पता है ना antenna are the sensory organs. जितना भी इंसेक्ट होते हैं वो कुछ सूंघते हैं कि आसपास खाना है, फेरोमोन है, कुछ खतरा आने वाला है, वो सारी चीजें जो है एंटीना की वजह से होती हैं। जैसे हमारे वो होते हैं ना आँखें, नाक सूंघने के लिए अलग, इनका एंटीना चलता है हर जगह। अब कुछ इनसे इंसेक्ट ऐसे हैं जो साउंड प्रोड्यूस करते हैं, कौन से? बिल्कुल C is the right answer भाई। मोल क्रिकेट जो है वो क्या करते हैं, एंटीनास के थ्रू साउंड प्रोड्यूस करते हैं। आपने सुना होगा क्रिकेट की वो बारिश में ऐसे आती है, मुझे निकालने नहीं आ रही यार। अच्छा, एंड्स जो होती है ना वो कम्युनिकेशन करती हैं, मुँह से मुँह मिलाती है ना, वो बेसिकली एंटीना से एंटीना मिलाती हैं, ठीक है। तो as a source of communication वो एंड्स यूज करती हैं एंटीना को। Okay, next question is foregut and hindgut have cuticular linings uh, in the epithelial layer which is called as. Options are A, Ctenidia, B, integument, C, intima, uh, D, Malpighian tubules. बताइए। हाँ जी, सो, क्या क्वेश्चन पूछा है कि जो फोरगट और uh, आपका हाइंडगट होता है, एलिमेंट्री कैनाल का ये वाला पोर्शन, माउथ वाला और एनस वाला पोर्शन होता है, उसमें ना कुछ लाइनिंग्स होती हैं, ठीक है, और वो लाइनिंग्स बेसिकली क्या करती हैं, तो स्किन को बचाती हैं रप्चर होने से, तो उसे क्या कहा जाता है, उसे इंटीमा कहा जाता है। वेरी गुड, सबका आंसर सही है। Good evening Bhakti. Suman, Suman is my mother's name, मेरी मम्मी का नाम सुमन है, तो नरोत्तम सुमन, मम्मी का नाम सुमन है।
चलो, तो intima is the right answer, ठीक है। Okay, this is intima, epithelial इसमें, और टेनिडिया तो अपना वो होता है ना, अ, जो ट्रैकियोल्स की थिकनिंग्स होती हैं उसे टेनिडिया कहते हैं। Next question, trachea are present in dash segments. Trachea कहां पर प्रेजेंट होता है? हेड और थॉरेक्स में प्रेजेंट होता है, या थॉरेक्स और एब्डोमेन में प्रेजेंट होता है, या एब्डोमेन में सिर्फ एब्डोमेन में ही प्रेजेंट होता है, या थॉरेक्स में ही प्रेजेंट होता है। ट्रैकियाज जो, अ, इंसेक्ट का जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन होता है बेसिकली, उनके पास कोई लंग्स वंग्स तो होते नहीं है, उनका क्या होता है, ट्रैकियाज ही होते हैं, सिल्वरी ट्यूब्स होती हैं बॉडी में, ठीक है, और उनके ऊपर ओपनिंग्स होती हैं स्पाइरेकल्स, उनकी थिकनिंग्स होती है टेनिडिया, और उसकी ब्रांच होती है ट्रैकियोल्स। सब कुछ करवाया है आपको, ठीक है। तो बिल्कुल the right answer is option number B. Thorax में भी होती है, एब्डोमेन में भी होती है, हेड में नहीं होते ट्रैकियोल्स। कहाँ पे होते हैं? थॉरेक्स में होता है और एब्डोमेन में होता है। क्लियर बच्चे? 20 बच्चों ने सेशन को लाइक नहीं किया। अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है, भूल गए हो, कोई बात नहीं, बोलने पे कर देना चाहिए भाई, है ना, टीचर के बोलने पे तो कर देना चाहिए ना आपको। इतनी मैं बोल बोल के करा रही हूँ तो आपको ऐसे ही करना है, है ना। चलो लाइक कर दो। ओके जी, नेक्स्ट। सुमन सरनेम भी होता है। अगर मेरी मम्मी का नाम सरनेम सुमन होता तो उनका नाम सुमन सुमन हो जाता। Bad joke. चलो आगे। अ, <laughs> यार कोई मेरे से पूछ रहा है, आ रही हूँ मैरिड? नहीं यार मैरिड तो नहीं हूँ, पर सून। चलो next, in which order peritrophic membrane is absent? Peritrophic membrane नहीं होती है, किसमें नहीं होती है? Options are A Coleoptera, B caterpillar, C Hemiptera या डी ऑल ऑफ these. सबसे पहले तो peritrophic membrane is same as intima ना, एक मेम्ब्रेन होती है अलग से जो रप्चर करने से बचाती है स्किन को। अब स्किन कैसे रप्चर हो सकती है? सॉलिड फूड से। मान लिया जैसे आपने, मैंने बताया था ना आपको, वो कार्टून में दिखाते हैं एक वेल फिश या अजगर होता है, वो उसको निगल जाता है तो वो अंदर से उसको ऐसे ऐसे कर रहे होते हैं कि खोल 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 खोल, तो वो रप्चरिंग से बचाने के लिए ये आपकी पेरिट्रॉफिक मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। और बिल्कुल Hemiptera order, C is the right answer. जो सकिंग पेस्ट होते हैं हेमिप्टेरा ऑर्डर के, जैसे बग हो गया, एफिड हो गया, व्हाइट फ्लाई हो गया, वो सब लिक्विड फीडर्स होते हैं, वो तो सॉलिड फीडर होते नहीं है, तो उनको कोई टेंशन नहीं है कि अपनी स्किन को कोई रप्चर करेगा सॉलिड वाला, ठीक है, सॉलिड वाली हड्डी वड्डी या किसी का वो, तो वो उनमें जरूरत नहीं होती और एब्सेंट भी होती है। तो ध्यान रखना, C is the right answer और सबका आंसर सही है, वेल डन। पेरिट्रॉफिक मेम्ब्रेन देखो। Next, insect have dash circulatory system. Options are A open, B partially open, C closed या डी पार्शियली क्लोज्ड। अगर आपने इंसेक्ट का सर्कुलेटरी सिस्टम देखा होगा कि ब्लड सर्कुलेट कैसे करते हैं, तो वहां पे हार्ट होता है डोर्सल साइड पे, डोर्सल वेसल होती है, हार्ट होता है, और साथ में एंटीरियर पोर्शन पे एक वर्ड होता है आयोटा, ठीक है। अब और इंसेक्ट की बॉडी में ना कुछ कैविटीज होती हैं, कैविटीज मतलब ऐसे ऐसे कुछ होल से होते हैं, ठीक है। उन कैविटीज को कहा जाता है हीमोसिल, और वो जो हीमोसिल कैविटी है थ्रू आउट द बॉडी, वो आपकी, अ, ब्लड से भरी हुई होती है। इसका मतलब ब्लड जो है ओपनली सर्कुलेट हो रहा है। तो right answer would be A.
है ना। A is the right answer, सबका आंसर सही है भाई। आगे देखते हैं। गुड इवनिंग विंद्रेश, इतना लेट आता है ना ये, इतना लेट आता है ना, है ना। Okay, so, uh, next, hind wings of grasshopper is, जो ग्रास हॉपर के हाइंड विंग्स होते हैं उनको क्या कहते हैं? तुम सबने गलत किया था जब मैं ये वीक डेज में लेके आई थी, इस बार मैं चाहती हूँ सब सही करें। ऑप्शंस है A tegmina, B elytra, C hemelytra, D membranous. बताओ क्या मैम माई फर्दर 14, मतलब मुझे समझ नहीं आया। मिनिस्टर ऑफ वर्ल्ड मुझे नहीं समझ में आया। अच्छा, my dream army officer, okay, hmm, D D D D D D D, very nice, very nice, D होगा, यस डी होगा। जिसने कुछ और लिखा था और आपने पढ़ा ना उसका नाम मेंशन करो, वो माइनस वन करेगा। मेम्ब्रेनस, बिल्कुल आपके अच्छे से मेंशन किया था मैंने। ग्रास हॉपर के विंग टाइप टेगमिना होते हैं, लेकिन वो विंग्स आगे वाले विंग्स होते हैं, फोर विंग्स। यहाँ पे हाइंड विंग्स पूछा है तो आंसर क्या हो जाएगा? मेम्ब्रेनस हो जाएगा। अगला सवाल, dragon fly belongs to which order? Dragon fly कौन से ऑर्डर से बिलोंग करता है? Options are A Orthoptera, B Isoptera, C Odonata, D Dictyoptera. Dragon fly, Balveer Sahu, okay. Balveer ना मेरे गाइड का नाम है, जो मेरे, उम, पीएचडी में गाइड थे ना। <laughs> हाँ, ऑडोनेटा वही C, C answer right answer है, सी आंसर। नरोत्तम को देखना, सारी इंफॉर्मेशन है रोत-, नरोत्तम को। Good evening Amardeep. Antenna are absent in, बताओ जल्दी जल्दी, एंटीना किसमें एब्सेंट होते हैं? ऑडोनेटा में, प्रोट्यूरा में, लेपिडोप्टेरा में या डाइप्लूरा में? एंटीना एब्सेंट किसमें होते हैं? इंटेलिजेंट हो गए हो यार तुम, पढ़ के आते हो ना। ऑलमोस्ट सभी बच्चों ने सारे क्वेश्चन ठीक किए हैं, बस एक दो माइनस में गए हैं, चलेगा यार, उतना तो हम अफोर्ड कर सकते हैं, क्या बोलते हो? Protura is the right answer. Protura जो आपका ऑर्डर होता है ना, अ, जो कि विंगलेस होता है, उसमें एंटीना एब्सेंट होते हैं। Okay, so B is the right answer. Next, setaceous type of antenna are present in, setaceous type of antenna किसमें प्रेजेंट होते हैं? Options are A grasshopper, B termite, C butterfly या डी लीफ हॉपर। बताओ, कहानी सुनाई थी तुम्हें सीता मैया की, है ना, किसी उड़ने वाली चीज पे आए थे। कौन सी उड़ने वाली चीज? ड्रैगन फ्लाई। रावण ना किसी उड़ने उड़न खटोले पे आया था, ड्रैगन फ्लाई। तो सिटेशियस में हो गया ड्रैगन फ्लाई। ड्रैगन फ्लाई के बाद उनको रास्ते में जटायु मिले थे, हम वो कर लेते हैं कि लीफ हॉपर, ठीक है, लीफ हॉपर मिला था और लीफ हॉपर को कॉकरोच की तरह जो है मार दिया था। तो लीफ हॉपर, कॉकरोच और ड्रैगन फ्लाई तीनों के सिटेशियस टाइप ऑफ एंटीने होते हैं। यहाँ पर लीफ हॉपर ऑप्शन में तो D is the right answer. Very good.
The pest whose GEP lies well above the DB and EIL is known as, options are A major pest, B key pest, C minor pest, D regular pest. जल्दी से बताओ। और भाई क्या होता है EIL, blah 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 blah, GEP, ये सब हमने डिस्कस किया है, तो प्लेलिस्ट देखो उड़ान की और अच्छे से डिटेल लेक्चर देखो, है ना, ये रिवीजन है। So the right answer is, कौन सबसे पहले करेगा? Yes Damini, very good. The right answer is key pest. उसे क्या कहते हैं? की पेस्ट कहते हैं। Very good. अ, जुनेद, जुनेद का माइनस वन हो गया यार, बाकी सबका सही है, है ना। और जुनेद रोज आते भी नहीं है, वरना जुनेद का नाम मुझे याद होता अच्छे से। हाँ, ये जो तुम की बना रहे हो ना, <laughs> वेरी नाइस जुनेद, गलत है बेटा। Yes okay, next, CORH1 is a rice variety which is resistant to, किसकी, अ, ये जो वेराइटी है, अ, जो कि हाइब्रिड राइस है, बेसिकली हाइब्रिड वेराइटी है, ये किससे रेजिस्टेंट है? बीपीएच से, गॉल मिज से, बोथ ए एंड बी या नन ऑफ दीज? बताओ। अब हमारे सेशन में सिर्फ चार बच्चे ऐसे हैं जिसने सेशन को लाइक नहीं किया, ओनली फोर। कौन है वो चार बच्चे, बताइए मुझे जल्दी से। जनता जवाब चाहती है और मैं ही वो जनता हूँ। यस बोथ, बिल्कुल इन दोनों से जो है वो रेजिस्टेंट है। मैंने आंसर कब बता दिया। Next question, the trade name of imidacloprid is, imidacloprid market में किस नाम से बिकता है, क्या ट्रेड नेम है इसका? Options are A Pride, B Rogor, C Confidor या डी सेविन। बताओ इमिडाक्लोप्रिड का, हम्म, इमिडाक्लोप्रिड का ट्रेड नेम। अब हमारे बीच में एक विभीषण है भाई, एक विभीषण है, एक ने लाइक नहीं किया सिर्फ। कौन है वो एक विभीषण? हाँ, घर का भेदी। Yes, the right answer is Confidor. लिख लो भाई, ट्रेड नेम इंपॉर्टेंट होते हैं, किसका ट्रेड नेम क्या है ये मैंने आपको बताया है अच्छे से, ठीक है, इन सबके ट्रेड नेम आपको आने चाहिए। Next question is scientific name of potato cyst nematode. Potato cyst nematode का साइंटिफिक नेम क्या है? Options are Globodera rostochiensis, B is Tylenchus semipenetrans, C is Meloidogyne species, D is Pratylenchus species. Hmm hmm Narottam के बच्चे, मुझे कभी कभी ऐसा लगता है नरोत्तम मेरा देवर है, वो, अ, शैतानी करता रहता है ना, एक छोटा देवर होता है वो नटखट देवर। चलो, the right answer is option number A, Globodera, है ना। तो पोटैटो, पोटैटो सिस्ट नेमाटोड का ग्लोबोडेरा है। Next is damaging stage of painted bug is, options are A nymph, B adult, C larva, D all of these. जिसके सर के ऊपर से क्वेश्चंस जा रहे हैं, मतलब उसने वीकडेज की क्लासेस नहीं देखी है भाई, है ना। ये फास्ट फास्ट क्लास आपकी सैटरडे को होगी, तो फिर उसको देख के आ जाना। <laughs> चलो आगे।
हाँ अच्छा, जितने भी हेमिप्टेरा ऑर्डर के सकिंग पेस्ट होते हैं ना, वो दोनों ही एडल्ट भी डैमेज कॉज करते हैं, निम्फ भी डैमेज कॉज करते हैं, है ना। जो निम्फ होते हैं बेसिकली वो, अ, सेल सैप को सक करते हैं, है ना, और जो एडल्ट होते हैं बेसिकली वो वेक्टर्स होते हैं, है ना, वो डिजीज को फैलाते हैं इधर से उधर। तो बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दीज आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना। अगला सवाल, damaging stage of painted bug is, painted bug का डैमेजिंग, आ, मैं पागल हो गई हूँ, चलो all of these. Next, top shoot borer is the most destructive pest of, options are A paddy, B sugarcane, C sorghum, D wheat. बताओ। हाय राम, क्या बताऊँ मैं। हम्म, हाँ भाई अचानक से पता नहीं, पता नहीं क्या ही चल रहा है। सिक्सटी सेवन हुआ, फिर सिक्सटी सिक्स हुआ, फिर ये हुआ, कोई चक्कर नहीं है, आगे चलो। बिल्कुल the right answer is sugar cane. Top borer ना शुगर केन का जो है वो बहुत मेजर पेस्ट है। Next, shaking and beating of branches is dash method of pest control. Cultural method है ये, बायोलॉजिकल मेथड है, मैकेनिकल मेथड है या लीगल मेथड है? बताओ कौन सा मेथड है। अगर आप, अ, किसी ब्रांचेस को शेक कर रहे हो और बीट कर रहे हो तो वो कौन सा मेथड होगा? हम्म, yes, very nice, mechanical method. इसको फिजिकल मेथड, क्योंकि हम ना अपने हाथों से भी शेक और बीट कर सकते हैं, लेकिन हम मशीन के हेल्प से भी करते हैं कमर्शियल लेवल पे, तो ऑप्शन के हिसाब से मैकेनिकल मेथड हो जाएगा। अगला सवाल, which of the following is a potential pest of cotton? Options are A Mythimna separata, B Spodoptera litura, C Leptocorisa acuta, D Nilaparvata lugens. इनमें से कौन सा पेस्ट है जो पोटेंशियल पेस्ट है? व्हाट इज पोटेंशियल पेस्ट? जो कि हार्मफुल नहीं होता है लेकिन उसके अंदर पोटेंशियल है कि अगर इकोसिस्टम थोड़ा सा चेंज हुआ, ठीक है, तो ये हार्मफुल बन सकता है क्रॉप के लिए, ठीक है। <laughs> हाँ, शुभम बोल रहे हैं मैम पीछे से इंसेक्ट काट देगा आपको। कितना क्यूट है यार, अपना नाच रहा है, अपना पूरा ऐसे ऐसे नाच रहा है, मुझे काटने में कोई इंटरेस्ट नहीं है उसको। <laughs> ठीक है, देखो, uh, the right answer is Spodoptera litura, जिसको टोबैको कैटरपिलर बोलते हैं, ठीक है। और ये पोटेंशियल पेस्ट अभी नहीं है हार्मफुल, लेकिन बन सकता है पोटेंशियल पेस्ट, इसके अंदर पोटेंशियल है कि ये कॉटन को डैमेज कॉज कर सकता है, ठीक है। Next, scientific name of serpentine leaf miner is, options are A Helicoverpa armigera ना, uh, वेमिसिया टबैकी व्हाइट फ्लाई का नाम है ना, uh, लीरियो, uh, लीरियोमाइजा ट्राइफोलाई या एपिलचना स्पीशीज। बताओ। हम्म, बताओ बताओ बताओ।
बड़े सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिया यार तुमने, फास्ट हो तुम, जल्दी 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 जल्दी। अरे यार, C, C is the right answer. Ignore ignore ignore, चलो आगे, है ना। तो Liriomyza trifoli, C is the right answer. Epilachna जो है हाडा बीटल का नाम है, सर्पेंटाइन लीफ माइनर का नाम है लीरियोमाइजा ट्राइफोलाई। पिछली बार तुमने सही किया था, so well and good. Next, Leucinodes orbonalis is the major pest of, किसका मेजर पेस्ट है ये? चिली का, ऑप्शन नंबर बी ब्रिंजल का, ऑप्शन नंबर सी टोमेटो का, ऑप्शन नंबर डी कुकुरबिट्स का। किसका मेजर पेस्ट है? सबसे पहले तो पता होना चाहिए भाई ल्यूसीनोड ऑर्बोनालिस किसका साइंटिफिक नेम है। तो किसका साइंटिफिक नेम है भाई ये? शूट एंड फ्रूट बोरर का साइंटिफिक नेम है। शूट और फ्रूट, जो बोर, बोर का मतलब होता है अंदर घुस के छेद करना, है ना। तो ये फ्रूट को भी और शूट को भी जो है वो बोर करता है। And the right answer is very good, option number B. Bablu का फिर से माइनस वन हो गया भाई, चिली का नहीं है ये, ब्रिंजल का है, ठीक है। यस, ब्रिंजल का मेजर पेस्ट है। Next, which of the following is a vector of leaf curl? Leaf curl virus को कौन फैलाता है इधर से उधर? Options are A aphids, B white fly, C leaf hopper या डी ऑल ऑफ दीज। बताओ। हम्म, हाँ, fruit and shoot borer, shoot और फ्रूट बोरर एक ही बात है, मतलब दोनों को बोर करता है, बोर करता है, बोर वैसा वाला बोर नहीं। बिल्कुल यार, यहाँ पे सही आंसर्स आ गए, B is the right answer. Madhurima minus one बेटा, एफिड नहीं करते हैं, या तो थ्रिप्स करते हैं या तो व्हाइट फ्लाई करती है, थ्रिप्स ऑप्शन में नहीं है। टोमेटो लीफ कर्ल को मैंने पिछली बार भी सेम पॉइंट पे तुम्हें डांटा था ना, डांटा नहीं था यार, डांटती नहीं हूं मैं, मतलब समझाया था, है ना, डांटूँगी नहीं मैं। अरे मस्त यहाँ पे गलतियाँ करो, है ना, यस मस्त यहाँ पे गलतियाँ करो बस। <laughs> हाँ हाँ मैंने <laughs> जाओ आप बलबीर, बाय बाय, पढ़ना है तो रहो नहीं तो जाओ। हाँ जी, so, uh, white fly is the right answer, है ना, टोमेटो के केस में। बाकी चिली के केस में जो है थ्रिप्स करते हैं leaf curl. Next, which of the following is aphid resistant variety of brinjal? Options are A Arka Navneet या पूसा भैरव या अर्का नीलकंठ या अन्ना मलाई। बताओ जल्दी से। हाँ, बाकी जो एफिड्स है ना, जो एफिड्स हैं वो मोज़ैक वायरस को ज्यादा, अ, वेक्टर होते हैं, मोज़ैक के एफिड्स। ओके, बाकी बताया था ना मस्क मेलन और वाटरमेलन में जो बड नेक्रोसिस होती है, है ना, वो भी कौन फैलाता है? एफिड फैलाते हैं। Yes, the right answer is option number D, very good, Annamalai, A for aphid, A for Annamalai. <coughs> ये पूसा भैरव किसको करता है? फोमोप्सिस ब्लाइट को करता है, ठीक है, ठीक है, thank you Shubham, thank you. Next is yellow vein mosaic virus of okra is transmitted by, कौन ट्रांसमिट करता है? Options are thrips, aphid, white fly या leaf hopper. Yellow vein mosaic virus okra का एक वायरल डिजीज है, है ना, इसको कौन फैलाता है इधर से उधर, बताओ। हम्म, Yes, uh, the right answer is white fly, है ना। व्हाइट फ्लाई वाई पे खत्म हो रहा है, येलो वाई से शुरू हो रहा है, तो yellow vein mosaic virus white fly फैलाता है। This is a small trick. Now next is red pumpkin beetle is a major pest of option number A radish, option number B potato, option number C cucurbits, option number D tomato. Red pumpkin beetle किसको सबसे ज्यादा खाता है या डैमेज करता है, बताओ। हम्म, यस, जल्दी जल्दी जल्दी। हाँ, option number C is the right answer, cucurbits. Next, silver shoot and onion leaf like symptoms are caused by, ऐसे सिम्टम कौन कॉज करता है? Options are A Orseolia oryzae, B Leptocorisa acuta, C Sesamia inferens, D Nephotettix virescens. बताओ जल्दी जल्दी बताओ। और यहाँ पे मुझे एक वो बात करनी है तुमसे, किससे बात करनी है? किसी ने तो बोला, मंशू ने बोला था या साहिल ने, किसी ने तो बोला था कि मैम आपसे पढ़ के ना मुझे टीचर जैसा नहीं दोस्त जैसा लगता है। तो हमेशा जब भी आप पढ़ाई करते हो आपको स्ट्रेस में रह के नहीं करनी है कि पढ़ना पड़ेगा, ऐसा है कि यार पढ़ेंगे, इस मन से आना है इस Class में कि यार पढ़ेंगे, है ना, बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे और फिर एग्जाम को ऐसे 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 entomology का फुल आउट ऑफ फुल, ठीक है। Okay, so the right answer is A. किसका नाम है? गॉलमिज फ्लाई का नाम है, ठीक है। किसका नाम है? गॉलमिज फ्लाई का नाम है। अच्छा, मिनिस, ठीक है यार, एक तो समझ नहीं आ रहा कि एग्रीकल्चर का स्टूडेंट हो आप, नहीं हो, नहीं हो तो आप जा सकते हैं भाई, है ना। चलो, family of mustard sawfly, mustard sawfly के फैमिली कौन सी है? Options are A Pyralidae, B Noctuidae, C Galachidae, D Tenthredinidae. तो मैंने आपको क्या समझाया है कि ऑर्डर्स के अंदर फैमिली आती है, ठीक है, ऑर्डर्स के अंदर फैमिली आती है। पायरलिडे जो है वो येलो स्टेम बोरर की फैमिली है। किसकी फैमिली है? येलो स्टेम बोरर की फैमिली है। और इंडियन मील मॉथ की फैमिली है। किसकी? इंडियन मील मॉथ की फैमिली है। और ये दोनों ही किस ऑर्डर में आते हैं? लेपिडोप्टेरा में आते हैं, ठीक है। तो ये जो पायरलिडे फैमिली है ये हमेशा किस ऑर्डर की होगी? या तो किसी बटरफ्लाई की या तो किसी मॉथ की। ये किसी भी बग की, एफिड की या किसी बीटल की नहीं हो सकती। पायरेलिडे फैमिली कभी भी किसी बीटल की या कभी उसकी नहीं हो सकती, ये सिर्फ बटरफ्लाई या मॉथ की हो सकती है। नॉक्ट्यूडे फैमिली भी आपकी ज़्यादातर हेलिकोवर्पा वगैरह की होती है, तो ये भी मॉथ की होती है। गैलेचिडे फैमिली भी आपकी किसकी होती है? पिंक वॉलवॉर्म की गैलेचिडे फैमिली होती है, ठीक है, तो वो भी बोरर हो गया। बचा मस्टर्ड सॉफ्लाई आपका हेमनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करता है। कौन से ऑर्डर से? हेमनोप्टेरा ऑर्डर से। तो ये तीनों ही फैमिलीज आपकी लेपिडोप्टेरा की है, सिर्फ ये फैमिली नहीं है, तो D is the right answer, ठीक है।
ओके नेक्स्ट, हाँ कोई बच्चा डिस्टर्ब तो नहीं हो रहा यार मिनिस्टर ऑफ वर्ल्ड से? अगर हो रहा है तो मैं अभी अभी ही वो कर दूंगी, है ना। बाकी यार अगर आप साइंस पढ़ते हो तो ये एग्रीकल्चर है, वैसे देख लो अगर आपके किसी सिलेबस की है तो फिर आप करो, है ना। बाकी क्या सुन लो सुन लो, बोलो बोलो मुझे क्या सुनना है, पढ़ाई की बात पूछो, है ना। अच्छा एनडीए की तैयारी, ऑल the best यार, मैं नहीं करा सकती उसको, ठीक है, मैं नहीं करा सकती, मैं बस एक रहती हूँ उनके साथ, लेकिन मुझे आता जाता कुछ नहीं है एनडीए का। वाइट एंट जो है कौन से ऑर्डर से बिलोंग करती है भाई? टर्माइट की बात हो रही है, आइसोप्टेरा तुमने आंसर कर दिया है, वेरी नाइस, है ना। Okay next question, in which type of metamorphosis aquatic larva are present? Options are A ametabola, B hemimetabola, C paurometabola या डी होलोमेटाबोला। अमेटाबोला होता है ऑलमोस्ट नो मेटामॉर्फोसिस, इसका एग्जाम्पल होता है सिल्वर फिश। सिल्वर फिश इसके जो लार्वा होते हैं उसको जुबेनाइल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जुबेनाइल कहा जाता है। हेमी मेटाबोला, हेमी मेटाबोला जो आपकी कॉकरोच नहीं, sorry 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 paurometabola जो है वो आपका कॉकरोच में होता है और ग्रास हॉपर में होता है पारो, मतलब इसमें ग्रेजुअल चेंजेस आते हैं, धीरे धीरे चेंजेस आते हैं, ठीक है। ये जो आपका हेमी मेटाबोला है इसमें आपकी ड्रैगन फ्लाई आती है और ड्रैगन फ्लाई के जो लार्वा होते हैं, जो बच्चे होते हैं, वो पानी में रहते हैं, एक्वेटिक होते हैं और उन्हें कहा जाता है नाइड्स। क्या कहा जाता है? नाइड्स। तो यहाँ पे पूछा है कि एक्वेटिक लार्वे यानी पानी में रहने वाले लार्वे किसके होते हैं? ड्रैगन फ्लाई के होते हैं। और ड्रैगन फ्लाई का जो मेटामॉर्फोसिस है वो हेमी मेटाबोला होता है, ठीक है, और हॉलो होता है कंप्लीट, ये बटरफ्लाई में आता है, कॉलियोप्ट्रा और लेपिडोप्ट्रा में। सो सही आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। अब इन क्वेश्चंस को भाई वही समझ पाएगा जिसने वीकडेज की क्लासेस लगाई हैं या जिसके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, ठीक है। अगला सवाल, द लार्वा ऑफ, सर आप आ ही जाओ इधर, नहीं तो बच्चे मुझे पागल समझेंगे कि कि मैम क्यों चिल्लाई। सर एकदम से ऐसे दौड़ के आए और ऐसे दरवाजा खोला, मैं मैं थी मम्मी।
तो कैसे हाल चाल है आपके? मैम इनको बताया कि नहीं बताया?
हाल चाल इनके ठीक चल रहे हैं अभी, न, अभी तक नहीं बताया था, आप ही का इंतजार कर रही थी मैं।
इनको बताया कि नहीं कल? बताओ इनको।
हाँ कल ना सर की एपीकल्चर की है ना, जो हनी बी वाली, अरे सर देखो, the larva of honey bee is called as, अरे सर का वो देख रहे हो आप, हनी बी का नाम आया ना और सर यहाँ पे ध्रुम करके आ गए। भाई हनी बी जो एपीकल्चर का डिपार्टमेंट है वो सुधांशु सर आपको पढ़ाते हैं, ठीक है।
हम्म,
और एपीकल्चर इन वन शॉट, एक ही Class में आपको एपीकल्चर के सारा नॉलेज मिलने वाला है। कल टाइम बता दो सर।
बारह बजे। और पूरा ये थ्योरी बेस रहेगा, मतलब हम इसमें ऑब्जेक्टिव नहीं डिस्कस करने वाले। ऑब्जेक्टिव तो मैंने बहुत पहले कर रखे हैं, बहुत सारे कर रखे हैं, आपको पता भी होगा, हमने लगभग 200 ऑब्जेक्टिव किए हुए थे। अब हम आपको थ्योरी लेके आ रहे हैं, दो घंटे में फास्ट रिवीजन है एक तरीके का, एक शॉट। और दोस्त गारंटी देते हैं कि इससे बाहर आपको किसी एग्जाम में नहीं मिलेगा, मतलब नहीं मिलेगा। तो सभी को भैया जुड़ना है जरूर जरूर।
हम्म
कसम खा लो पहले अभी, ठीक है, ऐसे ऐसे पकड़ो और कसम खाओ कि कल मुझे 12 बजे आना है सर की क्लास में, ठीक है।
मच्छू दादा की जय। <laughs> ठीक है, ओके सर, ठीक है, फिर मेरा भी टाइम हो गया, ठीक है, आप सही टाइम पे आ गए भाई। लार्वा ऑफ हनी बी को कहते हैं डी, तो डी मतलब ग्रब, ठीक है। तो दैट्स इट, आपको आना है कल 12 बजे, है ना, एपीकल्चर के क्वेश्चंस करने। बाकी यार टाइम हो गया, 6:40 हो चुके हैं, तो अब मैं आपको बता देती हूँ, किसी को ऐसे ही फन तरीके से भाई 40 मिनट का पता भी नहीं चला ना, तो, अ, पढ़ाई ऐसी ही होनी चाहिए, सिंपल, ठीक है, और आपको मन लगना चाहिए, समझ आनी चाहिए चीज़ें। तो आपको हमारी सारी क्लासेस यूट्यूब पे दिखती ही हैं, अगर आपको हमसे समझ में आता है तो आप हमारे साथ एनरोल कर सकते हैं हमारे पेड बैचेस में भी। अब पेड बैचेस का क्या रहता है ना, उसमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं होती है, उसमें हम ना एक प्रॉपर स्टडी प्लान लेकर चलते हैं, डेली एक कंसिस्टेंसी के साथ एक सिलेबस को जो है एक, अ, पैटर्न के बेसिस पे और सिलेबस स्पेसिफिक पढ़ा के आपकी सिलेक्शन को और भी ज़्यादा, अ, we can say improve करने की कोशिश करते हैं, प्रोबेबिलिटी को बढ़ाने की कोशिश करते हैं। तो अब आप में से कोई भी गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स की तैयारी कर रहा है, ठीक है, अब गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स क्या होते हैं, अगर आपने एग्रीकल्चर में ग्रेजुएशन कर लिया तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। सबसे बेस्ट ऑप्शन है भाई एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर, जिसको AFO, IBPS, SO AFO, जो कि एक बैंकिंग जॉब है, है ना। इसके बाद NABARD है आपका, इफ्को है, क्रिबको है, अ, AHO है, बहुत सारी जॉब्स जो हैं ऐसी निकलती रहती हैं भाई, assistant horticulture officer, senior horticulture officer, तो बहुत सारी ऐसी वैकेंसीज टाइम टू टाइम आती रहती हैं। अगर आपको इन सारी वैकेंसीज को एक साथ टारगेट करना है तो Agriculture Adda247 आपके लिए लेकर आया है वन टाइम सब्सक्रिप्शन। जैसे आप नेटफ्लिक्स की सब्सक्रिप्शन लेते हो, आपको जो है adda247 में हमारे एग्रीकल्चर की सब्सक्रिप्शन लेनी है। 2 साल के लिए आज मिलेगी आपको, क्योंकि आज ऑफर है 80% ऑफ का और डबल वैलिडिटी का। कैसे आप इसमें, अ, सब्सक्रिप्शन हमारा ले सकते हो, जिसमें आपको सारे बैचेस मिल जाएँगे कभी भी 2 साल के लिए, सारे आने वाले नए बैचेस। तो आपको गूगल पे जाना है, adda247.com लिखना है, ठीक है, इस साइट को आपको ओपन कर देना है, ठीक है, लर्निंग टुडे लीडिंग टुमारो। तो ये जब ओपन हो जाएगा आपको ऑल कोर्सेज पे जाना है। ऑल कोर्सेज पे जाने के बाद गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स में एग्रीकल्चर आपको सेलेक्ट करना है। ये हमारे सारे कोर्सेज हैं, AFO है, ठीक है, आपका ये FSSAI है, किसी को फूड सेफ्टी ऑफिसर में इंटरेस्ट है, फिर आपका OPSC है, अभी असिस्टेंट हॉर्टिकल्चर AHO की पोस्ट है, है ना। अ, उसके बाद आपका ये है NFL है, TA है, यूपी कैटेट है, स्टेट एग्रीकल्चर एग्जाम्स हैं। अगर इन सारे UKPSC है, इन सारे एग्जाम्स को आप टारगेट कर रहे हो कि भाई कहीं भी जॉब लग जाए अपने को तो सारी तैयारियाँ करनी है, तो आप हमारी सब्सक्रिप्शन एग्रीकल्चर महापैक में ले सकते हो भाई 80% ऑफ पे। इसका ओरिजिनल प्राइस तो आपको दिख रहा है 32,000 है, ठीक है। अगर आप कोड लगाते हो यहाँ पे वाई नाउ करके, यहाँ कोड लगाते हो Y781A, ठीक है, तो इससे आपको 80% जो है वो डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। अब आपको ये कोड Y781A अगर आप लगाते हो तो आप थोड़ी मेरी मेंटोरशिप में आ जाओगे, मतलब आपको कहाँ से पढ़ना है, एग्रीकल्चर महापैक में क्या करना है, आप डायरेक्ट मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। फिर मैं ऐसे हो जाऊंगी कि आपने इस कोड से लिया है तो फिर अब मैं आपका ध्यान रखूंगी, ठीक है। तो ये कोड आपको लगाना है, 80% डिस्काउंट मिलेगा भाई। अगर आप एप्लीकेशन से इंस्टॉल करते हो तो आपको 1% एक्स्ट्रा यानी क्वाइंस यूज करके आपको और भी ये कम हो जाएगा, 6040 तक का ये आपको मिल जाएगा। अब भाई आपकी सेमेस्टर फीस ही पता नहीं कितनी होती है, 30,000, 36 इतनी इतनी होती है। तो यहाँ पर आपको सिर्फ 6000 में हर वो कोर्स मिल रहा है जिसको आप टारगेट कर सकते हो। AFO, NABARD, जब हम NABARD का कोर्स लाते हैं तो वो अकेला ही 4000 का होता है। तो इस वक्त आज के आज आप ले लोगे, 2 साल के लिए आपको ये मिलने वाला है 80% ऑफ पे। इसमें आपको सारी लाइव क्लासेस मिलेंगी। अगर आप लाइव नहीं देख पा रहे हो, रिकॉर्डिंग आप 2 साल तक रखो उनको, सारे नोट्स मिलेंगे, free test series and e books मिलेंगी आपको। जो है हम ग्रुप में ऐड करेंगे, ठीक है। उस ग्रुप में आप हमसे कभी भी डिस्कशन कर सकते हो, कोई भी डाउट पूछ सकते हो, किसी भी टाइम पूछ सकते हो। ओके, सो that's it. क्या गप्पे मारे हो तुम? हाँ, इसके अलावा ना आपको कुछ भी चाहिए, इसके अलावा आपको कुछ भी और जो है चाहिए तो आप कमेंट में, जैसे कि आप चाहते हो कि मैम हमें निमाटोड्स के क्वेश्चन करने हैं, या मैम मुझे ये टॉपिक नहीं समझ आ रहा है आप ये करा दो, आप कमेंट में लिखो बिंदास, मैं चेक करती हूँ। और जो भी आज आपने सीखा है, ठीक है, आज रहने दो यार, आज चिल, सैटरडे है भाई, रिवीजन क्लास ऑलरेडी हो चुकी है, काफ़ी रिवीजन हो गया, मंडे से हम शुरुआत करेंगे एक नई क्लास की, 6 बजे आ जाया करो। Bye bye, take care, stay safe and खम्मा खनी, चलो बाय।